नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin kumar. क्या भाजपा के सांसद वरुण गांधी, जो कुछ ही दिनों में भूतपूर्व होने वाले हैं, वो भाजपा के लिए भी भूतपूर्व होने का मन बना चुके हैं? सीधा सवाल, क्या वरुण गांधी भाजपा छोड़ने का मन बना चुके हैं? और छोड़ने वाले हैं तो कब? और अगर वो भाजपा छोड़ते हैं तो दो सवाल, पहला, manekagandhi का रुख क्या होगा, और दूसरा, वरुण गांधी खुद किस पार्टी का चुनाव करेंगे? क्या वो कांग्रेस पार्टी में जाएंगे या फिर किसी और पार्टी में? क्या उनके लिए कांग्रेस पार्टी में गुंजाइश है भी? और अगर कोई गुंजाइश बनती है तो उनकी जगह और जिम्मेदारी क्या होगी, यूपी या दिल्ली? इतने सारे सवाल चुनावों के नतीजे के इंतजार में है। जी हां, सूत्र बताते हैं कि pilibhit के जाते हुए सांसद वरुण गांधी बस चुनाव के नतीजों का इंतजार कर रहे हैं। उन्हें पूरा यकीन है कि मोदी का सूरज इस चुनाव के बाद इतना तो अस्त हो ही जाएगा कि खुद भाजपा उनसे छुटकारा पाने के टोटके करने लगेगी। और ऐसे में मोदी सरकार, मोदी की गारंटी, मोदी का वादा, मोदी का दावा, मोदी की डफली, मोदी का राग, मोदी का चंदन, मोदी का भाल में तब्दील हो चुकी भाजपा के लिए हालात हास्यास्पद हो सकते हैं। क्योंकि अगर 400 पार के नारे के बाद अगर भाजपा 250 के आसपास अटक जाती है तो इसे खुद भाजपा के अंदर भी मोदी के तेज का अंत माना जाएगा। और अगर 250 से भी नीचे चले गए तब तो मोदी के छिन्न भिन्न तिलिस्म और मोदी की बिखरी हुई मूर्ति को समेटने में गेरुआ पार्टी को शर्मिंदगी महसूस होगी। खैर, इससे वरुण गांधी का क्या रिश्ता? वरुण गांधी का रिश्ता यह है कि pilibhit सीट से पत्ता काटे जाने के बाद वो बेहद आहत और अपमानित महसूस कर रहे हैं। 1991 का चुनाव छोड़ दिया जाए तो यह सीट 1989 से ही लगातार manekagandhi और उनके बेटे वरुण गांधी के पास रही है, मतलब 30 साल से भी ज्यादा समय से। तब भाजपा के नामलेवा भी उत्तर प्रदेश में नहीं हुआ करते थे। 8 बार की सांसदी में मेनका 2 बार जनता दल के टिकट पर और 2 बार निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर जीती। अब जरा खेल को समझिए। मोदी शाह को लग रहा था कि pilibhit से पत्ता काटे जाने के बाद वरुण गांधी किसी भी सूरत में लोकसभा पहुंचने के लिए बेचैन हो जाएंगे और इसका फायदा उठाकर वो उन्हें raibareli से priyankagandhi के खिलाफ खड़ा कर देंगे, अगर प्रियंका चुनाव लड़ती है तो। देखिए, अमेठी और raibareli 2 सीटें गांधी परिवार की पुश्तैनी सीटों की तरह रही हैं। राहुल पहले ही अमेठी छोड़कर वायनाड जा चुके हैं। बची soniyagandhi की raibareli, तो soniyagandhi पिछले दिनों राज्यसभा जा चुकी हैं, तो इस बार प्रियंका के इस सीट से दावेदारी करने की पूरी संभावना है। ऐसे में मोदी शाह चाहते थे कि वरुण गांधी raibareli में वही करें जो अमेठी में स्मृति ईरानी ने किया।
मोदी शाह को लगता था कि वरुण आसानी से इसके लिए तैयार हो जाएंगे। सोनिया मेनका के पुराने रिश्तों के इतिहास का हवाला देकर वो वरुण को मना लेंगे। सूत्र बताते हैं कि पहले भाजपा के अध्यक्ष jpnadda ने इसके लिए वरुण गांधी को संदेश भेजा कि पार्टी raibareli में आपका इस्तेमाल करना चाहती है, लेकिन वरुण गांधी ने नड्डा को साफ कह दिया कि मैं इस्तेमाल होने के लिए हरगिज तैयार नहीं हूं अपनी बहन के खिलाफ। आप कठपुतली की तरह मुझे नहीं नचा सकते। नड्डा को अपने एक साधारण सांसद से ऐसी बेइज्जती की उम्मीद नहीं थी। उन्होंने यह बात amitshah को बताई और सूत्रों के मुताबिक इसके बाद amitshah ने खुद वरुण गांधी को raibareli से priyankagandhi के खिलाफ चुनाव लड़ने के लिए तैयारी करने को कहा, लेकिन वरुण गांधी ने amitshah से भी कह दिया कि वो अपनी बहन के खिलाफ चुनाव लड़ना तो दूर, इसके लिए सोचने को भी तैयार नहीं है। कहते हैं कि इसके बाद amitshah ने वरुण गांधी की मां और सुल्तानपुर से पार्टी की उम्मीदवार manekagandhi से संपर्क किया और उनसे कहा कि वरुण गांधी को अपने राजनीतिक करियर को उड़ान देने का इससे सुनहरा मौका नहीं मिलेगा, इतिहास उन्हें इस बात के लिए याद रखेगा, वगैरह वगैरह। लेकिन manekagandhi ने भी उन्हें टका सा जवाब दे दिया और कहा कि pilibhit से वरुण को हटाया जाना पार्टी का फैसला था और अब वरुण गांधी का हक है कि वो आगे का फैसला खुद करें, इसमें वो कोई भी दखल नहीं देंगे। मेनका की तरफ से निराश amitshah और jpnadda ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बता दिया कि वरुण गांधी को हैंडल करना हमारे वश की बात नहीं है। बताते हैं कि इसके बाद प्रधानमंत्री कार्यालय ने खुद वरुण गांधी को raibareli से चुनाव लड़ने के लिए तैयार करने का जिम्मा संभाला और इसके लिए वरुण से साफ-साफ कहा गया कि अगर आप priyankagandhi के खिलाफ चुनाव लड़ने को तैयार होते हैं तो पार्टी आपको मन माफिक इनाम देने को तैयार है, बस आप हां कर दीजिए। लेकिन वरुण गांधी टस से मस नहीं हुए। उन्होंने कह दिया कि आप किसी के भी खिलाफ उतार दीजिए, मैं चुनाव लड़ लूंगा, लेकिन priyankagandhi के खिलाफ लड़ने का सवाल ही पैदा नहीं होता। कहा जा रहा है कि वरुण गांधी के इस सख्त रुख से मोदी, शाह और नड्डा तीनों बेहद खफा हैं। वरुण भी जानते हैं कि भाजपा में रहकर इन तीनों से फिलहाल बैर लेना संभव नहीं है, इसलिए वो चुपचाप चुनाव के नतीजों का इंतजार कर रहे हैं। पहले चरण के चुनाव के बाद से जो रिपोर्टें आ रही हैं उसमें भाजपा की हालत खस्ता दिखाई दे रही है और अगर यही अनुमान नतीजों में तब्दील हुए तो वरुण गांधी भाजपा को सलाम नमस्ते कर देंगे। कहने का मतलब यह है कि वरुण गांधी मानसिक तौर पर भाजपा छोड़ने के लिए तैयार हो चुके हैं। वैसे भी भाजपा में उनके लिए ज्यादा कुछ रखा नहीं है। नरेंद्र मोदी ने 10 साल में उन्हें राज्य मंत्री तक नहीं बनाया, जबकि वरुण गांधी मोदी लहर में सांसद नहीं बने थे। यूपीए की लहर में 2009 में वो pilibhit से जीतकर पहली बार संसद पहुंचे थे, लेकिन नरेंद्र मोदी ने उन्हें हमेशा हाशिए पर फेंके रखा। उनसे बहुत बाद में सांसद बने नेता कैबिनेट मंत्री तक हो गए, लेकिन वरुण के हिस्से में केवल अपमान की घूंट आई। अब मोदी और शाह दोनों ही इस अपमान को एक कदम आगे ले जाकर उनकी स्वामी भक्ति की परीक्षा लेना चाहते हैं और यह परीक्षा है अपनी बहन priyankagandhi के खिलाफ चुनाव लड़ना। लेकिन varungandhi ने यहां पर बिना किसी हिचक के मोदी, शाह और नड्डा तीनों को बता दिया है कि वो ये पाप अपने माथे पर हरगिज नहीं लेंगे। आपको बता दें कि प्रियंका और वरुण दोनों के बीच बेहद अच्छे संबंध हैं और दोनों समय-समय पर एक दूसरे से मिलते भी रहते हैं। ऐसे में वरुण को प्रियंका के खिलाफ उतारने का सीधा मतलब होगा 44 साल पीछे छूट चुके पिछली पीढ़ी की कड़वाहटों को जिंदा करना। आपको बता दें कि varungandhi की मां manekagandhi ने अपने जीवन का पहला चुनाव 1984 में rajivgandhi के खिलाफ अमेठी से लड़ा था। वो ये चुनाव हार गई थी। इसके बाद अगले चुनाव में उन्होंने pilibhit को चुना और तब से pilibhit वरुण मेनका का गढ़ है। वरुण इस्तेमाल की इस राजनीति का मतलब समझते हैं, शायद इसीलिए वो अब अपनी शर्तों पर आगे बढ़ना चाहते हैं। वो इतना समझ चुके हैं कि मोदी के रहते हुए भाजपा में उनकी स्थिति कभी भी सम्मानजनक नहीं बन सकती और फिलहाल मोदी के भाजपा में अप्रासंगिक होने के आसार कम से कम 5 साल तक तो नजर नहीं आते। ऐसे में वरुण अपने आप को राजनीति की नई पारी के लिए तैयार कर रहे हैं। वो भाजपा और मोदी दोनों से मुक्ति चाहते हैं, लेकिन यह भी सच है कि राजनीति में नई राहें इतनी आसान भी नहीं होती। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ट्विटर हैंडल Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल नवीन जर्नलिस्ट। नमस्कार।